नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं civil engineering support. दोस्तों, हाउस कंस्ट्रक्शन में बहुत बार देखा गया है कि 90 से 95 परसेंट जो गलतियां ऐसी होती है जिनके बारे में लोगों को पता ही नहीं चलता है और एक्चुअल में वो घर बनवाते समय उस गलती को कर रहे होते हैं। मैं आज जो जानकारी आपको देने वाला हूं, आपको यकीन के साथ मैं कह सकता हूं कि 90 से बानवे पंचानवे परसेंट तक आपके घर के आसपास जो घर होगा दोस्तों, उसमें इस तरह की गलती आपको देखने को मिलेगी। दोस्तों, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन जो है वो आपको अगर मान लीजिए इस बाथरूम की अगर बात करी जाए, ठीक है, बाथरूम में आप अगर देखते हैं तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पे बाथरूम के अंदर चलिए मैं आपको ले चलता हूँ और यहाँ पे किस तरह से बनावट है इसका और लोग क्या गलती करते हैं आपको इस वीडियो को देख करके समझ में बिल्कुल आ जाएगा। दोस्तों, अगर बात कर ले नॉर्मल फ्लोर का और जो बाथरूम का फ्लोर है दोस्तों, बाथरूम हमेशा हमारे घर के फ्लोर से नीचा होना चाहिए दोस्तों। तो आप जो है वो जो ग्राउंड फ्लोर है उसमें तो इस चीज़ का ध्यान रखते हैं, लेकिन जो हमारा फर्स्ट फ्लोर है, सेकंड फ्लोर है, उस पर आपका बस नहीं चलता है दोस्तों, क्योंकि लोग एक ही हाइट में दोस्तों पूरे छत को ढलवा देते हैं। लेकिन दोस्तों आपको ध्यान देना होगा कि जहाँ पे आपका बाथरूम है, बाथरूम का जितना एरिया है दोस्तों, वहाँ पे आपको down slab दिलवाना होगा, sunken दिलवाना होगा। अब दोस्तों ये down slab या sunken किस तरह का होता है और किस तरह से बनाया जाता है और क्यों बनाया जाता है, ये जान लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों यहाँ पे देखिए, जो हमारे बाथरूम का जो स्लैब है दोस्तों, वो बाकी जगह से 8 से 10 इंच नीचे ढाला गया है, ठीक है। नीचे किस तरह से आपको ढालना है दोस्तों, आपका जो स्लैब बीम होगा ना, जो बीम होगा उसी में दोस्तों सरिया फंसा करके इस तरह से दोस्तों आपको उसको नीचे ढालना है। डिटेल में जानना चाहते हैं कि नीचे से कैसा दिखता है, ये आपको हमारे पिछले वीडियो में देखने को मिलेगी। तो अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया होगा, नहीं किए हैं तो अभी कर लीजिए और जा करके उस वीडियो को हमारे चैनल पर देख सकते हैं कि किस तरह से रेनफोर्समेंट वगैरह दिया जाता है। सामने दोस्तों आपको दो छेद दिख रहा होगा उस बीम में। उस बीम में छेद करना दोस्तों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो कि यही वो छेद रहता है जिससे हमारा पाइप फिटिंग्स जो है वो बाथरूम का और जो हमारा टॉयलेट का रहता है वो नीचे की तरफ जाता है दोस्तों हमारे सेप्टिक टैंक तक। ये चीज़ें क्लियर हो गई। अब बात कर लेते हैं कि इसका ज़रूरत आखिर पड़ता क्यों है। दोस्तों ये जो हमारा नीचे का जो स्लैब है, स्लैब कम से कम 10 इंची 12 इंची जो हम लोगों ने नीचे करवाया है, वहाँ पे हमारा जो बाथरूम का जो बैंड फिटिंग होता है ना, एक मुड़ा हुआ पाइप आता है जिसको लगाया जाता है बाथरूम में, ठीक है, उसके फिटिंग्स में ये सहायता करती है और इससे आपका जो, अ, ये फ्लोर लेवल होता है वो घर के बाकी जगह से थोड़ा सा डाउन में होता है, चूँकि अगर पानी का लेवल को नीचे रखा जाएगा तो वो बाकी जगह पे दोस्तों नहीं आ पाएगा, वो बाथरूम तक ही पानी हमारा सीमित रहेगा। उम्मीद करता हूँ बातें समझ गए होंगे।